Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं हूं शीला, मेरे न्यू ब्लॉग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए सुबह का टाइम मैंने साफ़ सफाई कर ली है, टीवी वगैरह भी साफ़ कर दी हूँ, टेबल वगैरह भी। सेंटर टेबल देखिए वहाँ किनारे रखती हूँ क्योंकि जगह थोड़े से ना यहाँ पे कम है। अगर बीच में रखते हैं ना सोफे के पास तो फिर आने जाने की जगह कम बचती है, तो इसलिए साइड में ही रखते हैं। जब कोई आता होता है तभी बाहर निकाल देते हैं उसे, नहीं तो एक तरफ साइड में पड़ी रहती है। ये है दीवान। और इधर देखिए सोफ़ा पर मैं अभी बैठी हुई थी। थकान बहुत ज़्यादा लग जाती है गाइस, थोड़ा सा भी काम करो ना तो बहुत थकान लग जाती है, क्योंकि गर्मी के मौसम में कुछ ज़्यादा ही थकान होती है, जाड़े में उतना नहीं होती है। ये देखिए फ्रिज में देखिए आम भरे पड़े हुए हैं। ये है मंगलवार का वीडियो। ये देखिए मिर्ची वगैरह भी मैं रख देती हूँ एयर टाइट डिब्बे में, आराम से 15-20 दिन चल जाती है, ख़राब नहीं होती है। तो देखिए फ्रिज पूरा भरा पड़ा हुआ है, आम <laughs> कुछ ज़्यादा ही आ गए हैं, बस थोड़े दिन ही चलेंगे, ज़्यादा दिन नहीं चलेंगे, क्योंकि अब बरसात ख़त्म, बरसात में ना थोड़ा सा अब सही नहीं आ रहे हैं आम, गले गले से आ रहे हैं। तो ये देखिए शाम के टाइम यहाँ मौसम बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ था। और यहाँ पर देखिए मैं बालकनी में बैठी थी चेयर डाल के, और हमारे पौधे वगैरह देखिए इस समय कितने हरे भरे हैं। गर्मी में तो गाइस सब सूख गए थे, पर देखिए इस समय ना जब ऊपर की बारिश हो रही है तो अब पौधे इस समय चल रहे हैं। ये देखिए ये भी थोड़ा सा इसका पत्ते वगैरह ख़राब हो गए थे, लेकिन अब सही हो गया है, अब हरियाली हो गई है। ये देखिए हमारे आम के पौधे में अभी नया पत्ता नहीं आया है। देखिए तो है तो छोटी सी ही बालकनी, ज़्यादा बड़ी बालकनी नहीं है। ये देखिए, और ये स्टैंड गमला वाला जो मैं मंगाई थी फ्लिपकार्ट से, गाइस बहुत ज़्यादा छोटे हैं, दो गमले ही आ पाते हैं उसमें। ये देखिए, और 600 रुपया का 4 पीस मिले थे। तो वैसे तो फ़ोटो में देखने में तो लगते हैं कि काफ़ी बड़े बड़े हैं, जब घर आता है ना तो काफ़ी हल्की क्वालिटी की रहती है। और ये देखिए इधर भी पौधे हमारे रखे हुए हैं। तो इस समय देखिए बारिश थोड़ी थोड़ी शुरू हो गई है। तो इसमें देखिए, तो ये संडे का वीडियो है। देखिए शाम के समय 7 बज रहे हैं। देखिए हल्की फुहारें चल रही हैं, और रात में तो तेज़ हो गई थी बारिश, बहुत तेज़ हो गई थी। ये देखिए हमारा अमरूद का पौधा चल चुका है। तो इस समय ना पौधे लगाने का बहुत ज़्यादा शौक है मुझे तो, क्योंकि बारिश के समय लग जाते हैं, जो भी पौधा आप लगाते हैं ना लग जाते हैं, गर्मी में कम लग पाते हैं। तो ये देखिए मैं नीचे आ गई हूँ, खाना बना रही हूँ, सब्जी हमारी बन रही है। तो आज तरोई की सब्जी बना रही हूँ। तो शाम के टाइम तो गाइस मैं थोड़ा सा हल्का फुल्का ही खाना बनाती हूँ, जैसे बहुत ज़्यादा मसाले वाली चीज़ें नहीं बनाती हूँ।
इधर जा रही हूँ आटा गूँथने के लिए। तो इस टाइम तो रोटी सब्जी ही बनती है। और कुकर देखिए, कुकर में चावल भी थोड़े से डाल दी हूँ। बगैर चावल के गाइस काम नहीं चलता है, तो थोड़ा सा चावल भी मैं बना लेती हूँ कुकर में। दाल बची हुई थी दोपहर की, तो हमने कहा लाओ थोड़ा सा चावल भी बना लेते हैं ताकि यूज हो जाए। और तरोई की सब्ज़ी थोड़ी सी हम लोग सूखी ही बनाते हैं, लेकिन आजकल के तरोई की सब्ज़ी में ना गाइस पानी भी बहुत ज़्यादा निकलता है, तो उसको जलाना पड़ता है। तो ये देखिए आटा गूँथ रही हूँ मैं। गाइस मैं आटा चाल के नहीं रखती हूँ, जब बनाने जाती हूँ तभी चालती हूँ, क्योंकि बारिश का मौसम है ना, तो थोड़ा कीड़े वगैरह लग जाते हैं। तो डेली मैं आटा को छान के ही बनाती हूँ। पहले तो मैं छान के रख लेती थी इकट्ठा, लेकिन अब नहीं रखती हूँ। कभी कभार ऐसा होता है ना, कीड़े लग जाते हैं छोटे छोटे और पता नहीं चलता है, आप बनाते रहते हैं। तो इसलिए जब भी आप बारिश के मौसम में आटा गूँथे तो छान के ही गूँथे, क्योंकि बरसात में ही चीज़ें ज़्यादा ख़राब होती हैं, जैसे दाल है, आटा है, चावल है। जाड़े में तो नहीं ख़राब होती हैं, लेकिन बरसात के मौसम में हर चीज़ ख़राब हो जाती है। तो ज़्यादातर तो मैं सूजी, मैदा वगैरह फ्रिज में ही रखती हूँ, बाहर नहीं रखती हूँ। अगर एक महीना भी आप छोड़ दीजिए ना बाहर तो कीड़े लग जाते हैं। तो देखिए थोड़ा ही आटा है, दो लोगों का खाना, और चावल था तो इसलिए मैं बहुत ज़्यादा रोटी नहीं बनाती हूँ, थोड़ा ही बनाती हूँ। ये देखिए यहाँ पर हमारी सब्ज़ी बन रही है। तो इसमें बहुत ज़्यादा मसाला मैं नहीं डालती हूँ, थोड़ा ही मसाला डालती हूँ। ये देखिए आपको दिखाती हूँ। देखिए कितना सारा पानी छोड़ दिया है तरोई की सब्ज़ी में। ये देखिए, जो कि मैंने पानी इसमें नहीं डाली हूँ, लेकिन फिर भी पानी निकला है कितना, तो इसे मुझे जलाना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा पानी वाली तरोई नहीं अच्छी लगती है, थोड़ा सा सूख जाएगा तभी बंद करूँगी।
ये देखिए सामने खिड़की है, इस खिड़की से हमारे सब कुछ दिखाई देता है। तो रात हो गई है इसलिए नहीं दिख रहा है। यहाँ पे देखिए नहा के आ गई हूँ। ये है मंडे का वीडियो। व्रत तो मैं नहीं रहती हूँ, पूजा करती हूँ, मंदिर भी गई थी। ये देखिए तो सुबह का टाइम मैं पूजा वूजा कर रही हूँ। तो पूजा वूजा करने में थोड़ा टाइम तो लगता ही है गाइस। आप लोग भी आरती ले लीजिए। गाइस फ्रॉक वाले सूट में ना थोड़ा <laughs> ज़्यादा ही मोटे लगते हैं, इसलिए मैं बहुत कम पहनती हूँ ये वाले सूट, मुझे अच्छा नहीं लगता है। पर पीला रंग था ना, मंदिर भी जाना था, तो इस वजह से मैं पहन ली थी। और कॉटन का है, आरामदेह तो है ही, ढीला ढाला है और कलर भी इसका अच्छा है। ये देखिए पूजा हमारी हो चुकी है। छोटा सा ही मंदिर है गाइस, ज़्यादा बड़ा मंदिर नहीं है। आज है मंडे, तो मंदिर गई थी तो वहीं से अभी आई हूँ। बहुत भीड़ थी मंदिर में। मंदिर का तो वीडियो मैं शूट नहीं कर पाई क्योंकि वहाँ पर पूजा करने जाते हैं गाइस, तो थोड़ा सा पूजा में मन लगाना चाहिए ना, तो इसलिए मैं मोबाइल वगैरह नहीं लेकर गई थी। तो पूजा वूजा करके मैं आई हूँ। वैसे व्रत तो मैं नहीं रहती हूँ, लेकिन जल चढ़ाने जाती हूँ। तो देखिए अभी 10:30 हो रहे हैं। कितना भी करिए गाइस, घर के काम निपटाते निपटाते देरी हो जाती है। तो सारा काम करके ही मैं गई थी। फिर आओ ना मंदिर से, फिर थकान सी लग जाती है, फिर कुछ करने का मन ही नहीं करता है। तो अब चल रही हूँ थोड़ा सा खाना वाना बनाने के लिए। सारे काम हो चुके हैं। आज मैंने कुछ भी शूट नहीं किया है। और कल गाइस बहुत ज़्यादा बारिश हुई थी यहाँ पे शाम के टाइम। देखिए गाइस संडे को मैं मॉर्निंग में आलू के पकौड़े बनाई थी। ये देखिए इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ, बेसन ले लिया है थोड़ा सा, अजवाइन डाल रही हूँ क्रश करके। तो पकौड़े में अच्छा लगता है। प्याज वाले नहीं हैं, ये आलू के पकौड़े हैं, तो इसमें प्याज वगैरह नहीं डालते हैं, केवल मसाले ही पड़ते हैं इसमें। तो थोड़ी सी हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हींग भी डाली हूँ मैं, और थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा अमचूर पाउडर।
बहुत अच्छी पकौड़ी बनती है गाइस। बेसन में आप इस तरह के आलू डाल के बनाएंगे ना, बच्चे भी बहुत प्रेम से खाते हैं। आप चाहे तो इसे लंच बॉक्स में भी बच्चों को दे सकते हैं, क्योंकि इसमें ज़्यादा मिर्ची वगैरह नहीं डाला रहता है ना, तो तीखा कम होता है, तो बच्चे खाते हैं प्यार से। इसमें थोड़ा सा मैं सरसों का तेल भी डालती हूँ ताकि पकौड़े जो है अच्छे से फूले और सॉफ्ट भी बनते हैं। ये देखिए थोड़ा सा मैं बेकिंग सोडा भी डाल रही हूँ, तो इससे ना कुरकुरे भी बनेंगे और फूलेंगे भी पकौड़े। ये देखिए, और इसे अच्छे से फेंट लीजिए। ये देखिए इस तरह का घोल बना लीजिए। बहुत पतला मत करिएगा, नहीं तो आपके आलू में ना कोटिंग नहीं हो पाएगा। ये देखिए 3 आलू मैं ले ली हूँ। इसको मैं जैसे चिप्स काटते हैं ना वैसे काट ली हूँ। ये देखिए पतले पतले चिप्स की तरह काट ली हूँ। और ये देखिए यहाँ पर मैं कढ़ाई चढ़ा दी हूँ। सरसों के तेल में ही बनाते हैं गाइस। सरसों के तेल में ना गाइस बहुत अच्छे पकौड़े बनते हैं, स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। तो हम तो सरसों के तेल में ही बनाते हैं। रिफाइंड में थोड़ा सा ना वो टेस्ट नहीं आता है जितना सरसों के तेल में आते हैं। ये देखिए बेसन में आलू को डिप करके पकौड़े बना रही हूँ। देखिए बहुत ही अच्छे पकौड़े बनते हैं। तो बारिश का मौसम में ना गाइस चाय वाय के साथ पकौड़े खाने का मज़ा ही कुछ और रहता है। तो बारिश भी हो रही थी, बाहर बारिश हो रही थी, तो हमने कहा लाओ आज पकौड़े ही बनाते हैं। ये देखिए कितने अच्छे पकौड़े बने हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होते हैं। और बच्चे भी इसे बहुत आसानी से खा लेते हैं, क्योंकि प्याज वगैरह जो है तो है ना बच्चे खाते नहीं हैं। ये देखिए पकौड़े बनके तैयार है, आप लोग भी खा लीजिए। गाइस वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़।